Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों आज का टॉपिक है Fit India Movement यानी स्वस्थ भारत अभियान। इससे पहले मैं खेलो इंडिया मूवमेंट्स के बारे में बता चुकी हूँ। जैसा कि आपकी Uttarakhand Lt Grade का एग्जाम 18 अगस्त को है, इससे पहले मैं आपकी सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी चीज़ें पूरा करना चाहती हूँ, बट जितना मेरे से हो सकेगा जरूर मैं पूरा करूँगी। आप अपना सेल्फ स्टडी भी करते रहिए। दोस्तों जैसे कि आप physical education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, सभी वीडियो आज आप देख सकते हैं और सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मेरे चैनल पे थ्योरी सेशन, MCQ practice सभी चीज़ें अवेलेबल हैं। तो दोस्तों चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज का टॉपिक है Fit India Movement, ठीक है, जिसे स्वस्थ भारत अभियान। यह दोस्तों एक है, एक राष्ट्रव्यापी आंदोलन है पूरे राष्ट्र के लिए। इसका विभाग जो है देखता है खेल मंत्रालय, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है सभी चीज़ें। और दोस्तों इसका उद्देश्य क्या है? लोगों को अपने दैनिक जीवन, शारीरिक गतिविधियों एवं खेलों को शामिल करके स्वस्थ और फिट रहने के लिए प्रोत्साहित करता है। यानी लोगों को अपने दैनिक डेली रूटीन में कुछ न कुछ फिजिकल एक्टिविटी जरूर करना है और खेलों को शामिल करना है, जिससे हर एक व्यक्ति स्वस्थ और फिट रह सके। इसके लिए इसको Fit India Movement को लाया गया है। और इसको शुरू किसने किया था? इसको शुरू किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 29 अगस्त 2019 को राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर नई दिल्ली के इंदिरा गांधी स्टेडियम में किया गया। ठीक है, Fit India Movement जो है, अभियान जो है वह शुरू किया गया, जबकि fit India की स्थापना तो पहले ही हो चुका था, याद रखिएगा। तो इस Fit India Movement यानी स्वस्थ भारत अभियान में खेल मंत्री किरण रिजिजू और राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के विजेता भी इसमें शामिल थे। यानी इस अभियान में जब शुरू हो रहा था तो खेल मंत्री किरण रिजिजू थे उस समय, और अन्य राष्ट्रीय खेल पुरस्कार जो 2020 में विजेता थे वो सभी शामिल थे। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि fit India movement, fit India की स्थापना सुपर्णो सतपथी ने उन्नीस सौ तिरानवे में किया था, याद रखिएगा उन्नीस सौ तिरानवे में किया था Fit India की स्थापना। और उसी Fit India को Fit India Movement यानी Swachh Bharat Abhiyan को शुरू किया 29 अगस्त 2019 को, और अच्छे तरीके से। ठीक है, तो सभी को फिट रहने के लिए डेली एक्टिविटी में, अपने डेली रूटीन में फिजिकल एक्टिविटी यानी कुछ खेल खेल शामिल करने के लिए इसको किया गया। तो इसमें दोस्तों Fit India Movement से प्रतिज्ञा क्या है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे है कि मैं खुद से वादा करता हूँ कि मैं हर दिन शारीरिक गतिविधि और खेल के लिए समय दूंगा और मैं अपने परिवार के सदस्यों और पड़ोसियों को शारीरिक रूप से फिट होने और भारत सरकार को, भारत को एक फिट राष्ट्र बनाने के लिए प्रोत्साहित करूंगा। ये फिट फिटनेस प्रतिज्ञा है। ठीक है, एंड दोस्तों Fit India Movement में अपना एक साल ऐसे समय में पूरा किया है जिसमें करीब छः महीने अलग अलग प्रकार के रिस्ट्रिक्शंस के बीच में हमें गुजाराना पड़ता है, अलग अलग चीज़ें कराई जाती हैं, जैसे आगे चल के आप समझेंगे। एंड Fit India Movement ने अपने प्रभाव और प्रासंगिकता को इस कोरोना काल में सिद्ध करके दिखाया है कि वाकई फिट रहना उतना मुश्किल काम नहीं है जितना कुछ लोगों को लगता है। थोड़े से नियम और थोड़े से परिश्रम से आप हमेशा स्वस्थ रख सकते हैं। कैसे रह सकते हैं, सभी चीज़ें यहाँ पे बताया गया है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये है दोस्तों कि यहाँ पे fit India के द्वारा एक नारा दिया गया है, जिसका जो नारा है फिटनेस की डोज आधा घंटा रोज। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछ सकता है कि फिटनेस की डोज आधा घंटा रोज, ये किसका नारा है? तो यह Fit India Movement का नारा है, याद रखिएगा। फिटनेस की डोज आधा घंटा रोज, यानी डेली तीस मिनट आपको एक्सरसाइज एक्टिविटीज करना है, तो फिटनेस की डोज आधा घंटा रोज, ये किसका नारा है? Fit India Movement का नारा है। इस मंत्र से सभी का स्वास्थ्य, सभी का सुख छिपा हुआ है। फिर चाहे योग हो या बैडमिंटन हो, टेनिस हो, फुटबॉल हो कर, करते हो या कबड्डी, जो भी आपको पसंद आए, कम से कम तीस मिनट रोज दीजिए उस चीज़ को। युवा मंत्रालय और स्वास्थ्य मंत्रालय ने मिलकर फिटनेस प्रोटोकॉल भी जारी किया, यानी कोई भी एक्टिविटीज हो उसमें तीस मिनट रोज आपको देना है, याद रखिएगा। यानी फिटनेस की डोज आधा घंटा रोज, यह नारा है fit India मूवमेंट्स की। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट दोस्तों कि Fit India Movements Bharat स्वस्थ भारत अभियान के उद्देश्य क्या है? तो यहाँ पे देख सकते हैं कि फिटनेस हमेशा हमारी संस्कृति का एक अभिन्न नहीं सा रहा है। क्या दोस्तों यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हुआ है? हाँ, यहाँ पे हो सकता है कि फिटनेस जो है हमारी संस्कृति का एक अभिन्न हिस्सा रहा है, लेकिन अब फिटनेस के मुद्दों के प्रति उदासीनता है। कुछ दशक पहले एक सामान्य व्यक्ति दिन में आठ से दस किलोमीटर पैदल चलता था, साइकिल चलाता था, दौड़ता था, लेकिन प्रौद्योगिकी यानी टेक जो टेक्निकल चीज़ें हैं, तकनीकी के साथ शारीरिक गतिविधि कम हो गई हैं। हम अब कम चलते हैं और वही तकनीकी हमें बताती है कि हम पर्याप्त नहीं चल रहे हैं। यहाँ किरण रिजिजू ने कहा कि हम अपने साथी भारतीयों के सहयोग से इस आंदोलन को नई ऊंचाइयों तक ले जाएंगे। मुझे खुशी है कि यह आंदोलन हमारे हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद की जयंती पर शुरू किया जा रहा है। तो उनतीस अगस्त को दो हज़ार उन्नीस को यहाँ पे शुरू किया गया था Fit India Movements, और fit India जो है उन्नीस सौ तिरानवे में ही शुरू किया गया था।
यहाँ पे आप देख सकते हैं fit India मूवमेंट्स की कुछ विशेषताएं हैं। तो दोस्तों ये Fit India Movement की कुछ विशेषताएं हैं, जैसे है कि यह बहु मंत्रालय प्रयास है, यानी बहुउद्देशीय है, जिसमें केवल खेल के फिटनेस के बारे में ही यह नहीं किया गया है। इसमें खेल, मानव संसाधन विकास मंत्रालय, पंचायती राज, ग्रामीण विकास मंत्रालय शामिल है, सभी चीज़ें, यानी बहुउद्देशीय है, जिसका उद्देश्य व्यवहार परिवर्तन लाना है और भारतीयों के दैनिक जीवन में बुनियादी फिटनेस प्रथाओं को पेश करना है। Fit India मूवमेंट्स का विशेष ध्यान ग्रामीण भारत पर होगा, जिसमें शारीरिक कल्याण और फिटनेस के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए बुनियादी सुविधाओं का अभाव है। मशहूर हस्तियों की भागीदारी के माध्यम से जागरूकता कार्यक्रम शहरों में खेल गतिविधियों और अभियान के दौरान इस तरह के अन्य कार्यक्रमों की योगदान बनाई जा रही है। जैसे कोई ऐड करता है तो Fit India मूवमेंट्स के बारे में बड़े बड़े अभिनेताओं और बड़े बड़े जो बिजनेसमैन हैं उन सभी के द्वारा इसको ऐड चलाया जाता है कि जो जन साधारण लोग हैं उसको जागरूकता पैदा किया जा सके और उपयोग बड़े पैमाने पर योग को बढ़ावा देने के लिए किया जाएगा। एंड दोस्तों विश्व विद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने संबद्ध उच्च शिक्षण संस्थानों को फिटनेस के लिए या व्यायाम के लिए सारी गतिविधियों को शामिल करने वाली एक संस्थागत फिटनेस योजना तैयार करने और लागू करने के लिए कहा है। तो ये उन्होंने क्या कहा है कि आयोग ने यानी यूजीसी ने संस्थाओं को हर व्यक्ति को दस दस हजार कदम चलने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए भी प्रेरित किया है। ये भी क्वेश्चन आपको पूछ सकता है कि किसने किस अभियान के तहत दस हजार कदम चलने के लिए प्रोत्साहित यानी प्रेरित किया है, तो वह यूजीसी ने Fit India Movement के तहत। ठीक है, ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो पूरा वीडियो देखिएगा, आधा अधूरा पर मत भागिएगा, नहीं तो आधा अधूरा ही रह जाएंगे। ठीक है, एंड यूजीसी ने UGC cassette India movement portal पर अपनी फिटनेस एक्शन योजनाओं को अपलोड करने के लिए भी कहा है। Fit India मूवमेंट्स पर सरकार को सलाह देने के लिए खेल मंत्री किरण रिजिजू ने की अध्यक्षता में, यहाँ पे देखिएगा पांचवा नंबर पॉइंट जो है, Fit India Movement पर सरकार को सलाह देने के लिए खेल मंत्री किरण रिजिजू ने 28 सदस्य वाली एक समिति गठित की है। 28 सदस्य वाली, जिसमें सरकारी अधिकारियों, आईओ यानी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, भारतीय खेल संघ, निजी निकायों, फिटनेस प्रमोटर्स के सदस्यों वाली एक समिति बनाई गई है। तो उन 28 में से जिसमें सरकार के 12 सदस्य हैं, जिसमें खेल, माध्यमिक शिक्षा, आयुष, युवा मामलों के सचिव अन्य शामिल हैं। तो कुल कितने सदस्य हैं अध्यक्ष समिति में? 28, उसमें से 12 है सरकार के। ठीक है, आईओए अध्यक्ष और सेवन एनएसएफ प्रमुख, जिनमें मुक्केबाजी, एथलेटिक्स, फुटबॉल, साइकिलिंग शामिल है, वह भी समिति का एक हिस्सा है। एंड यहाँ पे पांचवा पॉइंट है कि विश्व badminton championship PV Sindhu, sprinter Hima Das और प्रतिष्ठित पहलवान बजरंग पुनिया और साक्षी मलिक सहित कई राष्ट्रीय खेल आइकॉन भी पीएम मोदी के इस अभियान से जुड़े हैं और लगातार लोगों में फिटनेस और स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता फैलाने का काम कर रहे हैं।
एंड पिछले साल इसकी शुरुआत के बाद से Fit India Movement के तत्वावधान में fit India freedom run, flag cyclothon, fit India week, fit India school certificate, कई अन्य कार्यक्रमों के तहत विभिन्न छोटी बड़ी कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं। ये सभी कार्यक्रम का नाम याद रखिएगा। एंड पीएम मोदी के द्वारा शुरू किए गए Fit India Movement के अंतर्गत 15 अगस्त 2019 को आयोजित fit India freedom run में ढाई करोड़ रुपए से अधिक प्रतिभागियों के साथ विभिन्न आयोजनों में साढ़े तीन करोड़ से अधिक भारतीय की सामूहिक भागीदारी दर्ज की गई है। दोस्तों ये जो है हर एक महीने में अलग अलग चीज़ें इसका उद्देश्य रखा गया है Fit India Movement का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Fit India Movement की महीने के अनुसार समय सारणी क्या होती है। तो यहाँ पे महीने के अनुसार आप समय सारणी देख सकते हैं। प्रथम महीने में देख सकते हैं कि सभी शैक्षणिक संस्थानों में fitness, run walk, runthon, cycle value और स्वास्थ्य जांच शिविरों के लिए प्रतिभागियों को स्काउट के आयोजन के साथ इस अभियान को शुभारंभ किया जाएगा प्रथम महीने में। एंड दूसरे महीने में क्या होगा? दूसरे महीने में स्कूल से लेकर विश्वविद्यालय, गांवों, कस्बों, ब्लॉक और जिला स्तर तक सभी स्तरों पर खेल कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। हर किसी को किसी न किसी रूप में शारीरिक व्यायाम करना चाहिए, चाहे वह घर पर हो या स्थानीय पार्कों में, खेल के मैदान में हो या गली मोहल्ला में। यह संदेश नई दिल्ली से संबंधित होगा, यानी सभी को व्यायाम करना चाहिए। एंड तीसरे महीने में यहाँ पे रखा गया है कि भारतीयों को फिटनेस और समूह और सोशल मीडिया और वेब प्लेटफॉर्म पर गतिविधियों को साझा करने के लिए समूह और क्लबों को स्थापित करने के लिए प्रेरित करेगा। साप्ताहिक गतिविधियों में शारीरिक गतिविधियों से जुड़े परिवारों और दो, दोस्तों को शामिल करने पर जोर दिया जाएगा। एंड दोस्तों चौथा महीना में क्या होगा कि पड़ोस, शैक्षणिक संस्थानों, गांव, पंचायत स्तर में सुरक्षित और सुरक्षित प्ले फील्ड विकसित करने के बारे में होगा। प्ले फील्ड को बेहतर बनाने में मदद के लिए स्वयं सेवकों को आमंत्रित किया जाएगा। एंड पांचवें महीने में जो है पैदल वाकथान और मैराथन के बारे में होगा। एंड छठे महीने में जो है साइकिल चलाने के लिए आगे बढ़ेगा, यानी प्रत्येक साइकिल मालिक एक गांव से दूसरे गांव या कस्बे में सुरक्षित रैली में भाग ले और राज्य मुख्यालय पर एक श्रृंखला का समापन करेगा। एंड सातवें महीने में पारंपरिक और स्थानीय खेलों से लेकर सांस्कृतिक नृत्य, नाटिका गतिविधियों तथा सभी प्रकार के प्रतिस्पर्धात्मक घटनाओं के लिए होगा। एंड आठवें महीने में स्वयं सेवकों को ब्लॉक, जिला, राज्य, राष्ट्रीय स्तर पर स्वैच्छिक पहला साझा करने और प्रदर्शन करने का होगा।
नौवें महीने में राष्ट्रीय गतिविधियों की मान्यता और उत्सव के साथ समाप्त होगा। एंड दोस्तों लास्ट स्टेज है fit India मूवमेंट्स शुरू करने के क्या क्या फायदे हो सकते हैं। तो इतने सारे डेली बेसिस पे उसकी फिटनेस पर ध्यान दिया जा रहा है, तो आप जितना फिट रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे, बीमारियां उतना ही कम होंगी, यानी कि बीमारियां कम होंगी, ठीक है। और लोगों को फिट होने से भारत को विकासशील देश से विकसित देश में होने में मदद मिलेगी, लोगों की आयु बढ़ने में मदद मिलेगी। आप जितना फिट रहेंगे उतना ही आपकी आयु ज़्यादा होगी। और हर क्षेत्र में जब स्वस्थ लोग काम करेंगे तो वह काम कम समय में अधिक होने लगेगी, यानी कि काम की क्वालिटी बढ़ेगी। सरकार को जो बीमारी पर हजारों करोड़ रुपए देनी पड़ती थी, वो इससे बीमारी का आंकड़ा घटेगा, जिससे सरकार को फायदा होगा। हर व्यक्ति संपूर्ण जीवन एक स्वस्थ व्यक्ति होके जी सकेगा। जब लोगों का तन मन फिट होगा तो देश भी फिट होने लग जाएगा, ये फायदा होगा। तो ये थे main main point fit India movement के जो आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।